कहता है मिस्टर आर जिसकी उम्र, कहता है मिस्टर आर जिसकी उम्र 50 साल है, ऑन अ टू हाउस, दो घर है, the detail of two houses as follow, municipal value, fair rent, standard rent, actual rent. ये सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो इसका टेंशन खत्म, ये किराए पे है। वैकेंसी ये दो महीने तक खाली रहा भैया। म्युनिसिपल टैक्स पेड किया है, ठीक है। कहता है सी रेज अ लोन पंद्रह लाख रुपए का from State Bank of India at fifteen percent और एक जून दो हज़ार सोलह को लिया गया for construction of house number one, इसके लिए लोन लिया गया। कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस कंप्लीटेड बीस में कंप्लीटेड हो गया। Date of repayment of loan October महीने में हमने रीपेमेंट भी कर दिया loan. Half of the municipal tax in respect of let out, और जो म्युनिसिपल टैक्स है आधा इसके लिए है let out के लिए, तो आधा इसके लिए होगा। Second, have a paid by the tenant, कहता है half of municipal tax in respect of let out house, और सेकंड पॉइंट कहता है इसके अंदर have been paid by the tenant, और उस भी म्युनिसिपल टैक्स को किसने पेड किया है, तो म्युनिसिपल टैक्स तो टेनेंट जब कभी भी पेड करता है तो क्या उसको माइनस करते हैं हम? नहीं, अलाउड ही नहीं होता वो। During the previous year Mrs R, अच्छा आर है ये, मिसेस आर का एम्प्लॉय एक्स लिमिटेड में काम करती है जहां पे उसकी मंथली सैलरी है कितनी, पैंतालीस हजार रुपए, और कंपनी बी दो हजार रुपए प्रोफेशनल टैक्स हर बिहाफ पे। तो यहाँ पे सैलरी का पोर्शन आ गया, तो यहाँ पे स्टैंडर्ड डिडक्शन देके फिर बाकी हम काम कर देंगे यहाँ पे, क्योंकि बाकी डिटेल है नहीं। कंप्यूट द, ध्यान दीजिए, टोटल इनकम, क्या पूछा गया, total income and tax liability Mrs R का for the assessment year दो हज़ार बाईस। Assume she does not have any other income, मान लीजिए कोई अदर इनकम नहीं है। तो चलिए सर सवाल को कर लेते हैं। यानी दो घर, तो दो कॉलम खींच लेंगे हम, एक दो। पहले घर को हम क्या मान ले सर, इसको सेल्फ ऑक्यूपाइड, इसको let out. Municipal value दे रखा है आपको तीन लाख और दो lakh, and fair rent is 3.2 लाख और 2.2 lakh. Sir standard rent is 2 point और 2.2.3 लाख। स्टैंडर्ड रेंट के बाद वैकेंसी तो बाद में देखेंगे, हम पहले निकाल लें ई आर। सर ई आर की बात करें तो हायर लोअर 2.8। सर नहीं, यहाँ पे ई आर चलो निकाल दिया, वैसे वैसे होगा नहीं कुछ भी, एक्सपेक्टेड रेंट सेल्फ ऑक्यूपाइड है, बाकी निकाल दो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसमें से क्या आएगा हमारा A triple R. Sir A triple जो आर आएगा यहाँ के लिए तो कुछ नहीं है, 2,07,000 इसने पूरा करके दिखा रखा है, 2 महीने वैकेंसी भी रहा है, टोटल मिला 2,07,000। अब जीएवी निकालने का टाइम आ गया। जीएवी जो होगा इसके लिए तो जीरो ही रहेगा। दूसरे वाले का चेक करेंगे कि वैकेंसी के साथ साथ ये हमारे गवर्नमेंट रूल से ज़्यादा है नहीं है, तो आपको 2,76,000 का जो किराया मिला वो मिला होगा पूरे 10 महीने का। इसका मतलब एक महीने का किराया बनता है 276, और अगर 12 महीने किराए पर चढ़ाते तो आपका बनता है शायद 2,40,000 से ज़्यादा ही बनता है, है ना। अगर 12 महीने किराए पे देते तो कितना बनता, 2.5 लाख रुपए, पूरा 2.5 लाख, तो 2,49,120 बनता। गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से इसका किराया 220 होना चाहिए, तो आप तो सही बोल रहे हो, वैकेंसी का केस है, आपने सारे रूल को फुलफिल किया है, ये हम अजम्पशन लेके चलेंगे। तो यहाँ पे लोअर ले लेंगे यानी 27600। सर आगे माइनस कर देंगे एमटी। सर एमटी की बात करें तो कहीं से भी माइनस नहीं होगा क्योंकि किराएदार ने पेड किया हुआ है। यहाँ पे आ जाएगा हमारा G A N A V, N A V, sir N A V क्या आएगा 0 और यहाँ पे बीस छिहत्तर सौ। अब माइनस करेंगे twenty four A, sir that is आपका 0 आ जाएगा और माइनस कर देंगे ट्वेंटी फोर बी, कितना आएगा बासठ दो सौ अस्सी। अब ट्वेंटी फोर बी का पीसीपी वगैरह निकाल लेते हैं। ये हमारा लाइन है टोटल। सवाल में कहता है कि इसने एक लोन लिया 15% और लोन जो लिया 1 जून 2016 में, 1 जून एक छः दो हजार, सर कितने का लोन लिया इसने 15 लाख, और कितने परसेंट के हिसाब से लिया, कहता है 15%। अब देख लेते हैं आगे। और जो घर हमारा कंप्लीट हुआ है कब कंप्लीट हो गया, कहता है the construction house was completed 20 में।
कब? एक एक। तो इसका मतलब बड़ी सीधी सी बात है, ये वाला जो साल रहा होगा वो साल होगा 19 और 20, जिसके अंदर हमारा पीसीपी आएगा नहीं। तो पीसीपी कैलकुलेट हमारा होगा कहां से कहां तक सर? इकतीस तीन उन्नीस, यानी इस डेट से लेके इस डेट तक। तो हमारा ईयर वाइज ही चल लेते हैं अगर, तो 16 और 17 में कितने महीने बन जाते हैं? 10 महीने। 16 और 17 में पीसीपी निकाल लेते हैं, 16 और 17 में 10 महीने, 17 और 18 में 12 महीने, 18 और 19 जाएगा कितने महीने? तो टोटल मंथ कितने हो जाते हैं? 22, 24 और 10, 34 महीने। तो 34 डिवाइडेड बाय 12 इंटू में 1 बाय 5। तो सर पीसीपी का ये इंटरेस्ट निकल के आ जाता है जो कि बनता है हमारा। सर एमटी गलत कर दिया, एमटी हाफ माइनस होगा। बच्चे कह रहे हैं सर एमटी गलत कर दिया, एमटी हाफ माइनस होगा। कहता है half of municipal tax paid of let out portion, आगे कहता है एग्जाम्पल इस सेकंड है या फिर कहता है कि have been paid by the tenant. तो देखिए टोटल म्युनिसिपल टैक्स पेड है हमारा, ओके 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 ठीक है ठीक है ठीक है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, इन दोनों का अलग अलग दे रखा है ना, तो इसका तो बीस हजार आएगा नहीं, इसका भी पेड कितना है म्युनिसिपल टैक्स 20, तो हाफ टेनेंट ने किया तो हम तो 10 तो माइनस कर ही सकते हैं ना। हाँ मेरे को लगा कि पूरा एक ही दे रखा है 10। सर ये भी हो गया गड़बड़, कितने आ जाएंगे? एक नब्बे सेवेंटी सिक्स हंड्रेड कितना हो जाएगा ये? चलिए अभी कर देते हैं 59, देख लेना एक बार कौन स्कैन कैलकुलेशन। ठीक है पीसीपी आ जाएगा। पीसीपी कितने आ गए थे? हाँ बयालीस हजार पांच सौ रुपए। अब क्या कहता है ध्यान से देखिएगा, कहता है कंस्ट्रक्शन कंप्लीटेड हो गया, डेट ऑफ रीपेमेंट लोन, हमने 20 में लोन का रीपेमेंट कर दिया, हमें किस साल के लिए काम करना है? 21-22, असेसमेंट ईयर 21-22, यानी सर हमें 20 और 21 के लिए ही काम करना था और हमने 20 और 21 में ही लोन का रीपेमेंट भी करा है। हमने पेमेंट कब किया है? 1 अक्टूबर 20, तो 1 अक्टूबर 20 इसी में आएगा। तो इसका मतलब सर इस डेट पे तो मेरे पास 13 लाख का लोन था, लेकिन साल के एंड में देखा तो मेरे पास 13 नहीं 15 लाख का तो लोन था, लेकिन साल के एंड में देखा तो मेरे पास 15 लाख का लोन होगा या नहीं होगा? साल के एंड में 15 लाख का लोन क्योंकि इस लोन का पेमेंट मैंने कब कर दिया? एक दस को। तो सर इसका मतलब छह महीने तक ही इस्तेमाल किया, तो करंट ईयर का जो इंटरेस्ट निकालोगे ना आप, वो निकालोगे सिर्फ और सिर्फ पंद्रह परसेंट डिवाइडेड बाई टू, एक लाख बारह हजार पाँच सौ। ये तो पीसीपी है, और एक हो जाएगा करंट ईयर का एक लाख बारह हजार पाँच सौ। ये किसने बताया गलत फिर? पंद्रह परसेंट डिवाइडेड बारह इंटू चौंतीस डिवाइडेड पाँच सौ, एक सत्ताईस पाँच सौ आ रहा है भाई ये। चलिए ट्वेंटी फोर बी मैं दोनों को जोड़ के ही ले लेता हूं सर। ये दो चालीस, और किसके लिए लिया था इसने? घर पहले के लिए लोन था, दूसरे के लिए था? पहले के लिए था, तो टोटल बन रहा है कितना? दो चालीस, लेकिन अलाउड कितना होगा? ये बन रहा है हमारा दो चालीस, ये हमारा बन रहा है कितना? दो चालीस। तो याद आया रूल, सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में हमारा एक मैक्सिमम लिमिट सेट कर दिया था गवर्नमेंट ने, तो ये दो चालीस बन रहा है, लेकिन हम दो चालीस ले पाएंगे नहीं ले पाएंगे? सिर्फ कितना ले पाएंगे? दो लाख। तो ये आ गया माइनस का दो लाख, और ये कितना आ जाता है हमारा one ninety seven five hundred, sorry one ninety seven six hundred का कितने परसेंट? थर्टी परसेंट, और ये आ गया एक अड़तीस तीन सौ बीस। कहता है कि सर इसका अलग से कोई इनकम और है नहीं, सिर्फ एक सैलरी इनकम है। पहले यहां तक देखिए कोई दिक्कत, फिर मैं आगे चलूं। यहां तक कोई दिक्कत है फिर हम इसकी टैक्स लाइबिलिटी भी निकालेंगे इस सवाल में। तो।
यहां तक कोई दिक्कत है बताइए? नहीं, यहां तक क्लियर है हर किसी को? अब देखिए इसके अंदर आपको एक चीज है, पॉइंट है, कैच वाला पॉइंट जो मैंने पहले नहीं बताया, पहले पूरा क्वेश्चन हो गया। अब क्या करना है, सैलरी इनकम इसमें जोड़ना है, वो छोटा सा पार्ट है। इसमें कहता है सर ये जो रेंट है, अब सवाल में ये नहीं बता रहा कि ये रेंट दस महीने का है कि ये रेंट बारह महीने का है, समझ रहे हो बात? क्वेश्चन में तो नहीं बता रहा ना। तो मैंने क्या अजम्पशन किया है, ये रेंट कितने महीने का है, दस महीने का। इसके लिए आपको नोट देना। अगर बोलता है एनुअल रेंट, अच्छा अच्छा <coughs> बोल रखा है <coughs> ध्यान नहीं दिया, क्या बोला इसने, एनुअल रेंट बोल रखा है सर, तो इसका मतलब यहाँ पे जो ए ट्रिपल आई आएगा बीस छिहत्तर सौ, देखिए थोड़ा ध्यान से वही है ना, तो डिवाइडेड बाय बारह करो, डिवाइड बारह कर देते हैं पहले यहाँ, डिवाइड बारह, हम्म, ये कट कर देते हैं, सत्रह, तो सर सत्रह तीन सौ इंटू में नौ कर देंगे ना, दस, सत्रह तीन सौ इंटू में दस, एक लाख तिहत्तर हजार। सही से एक बार कर रहे हैं, सत्रह तीन सौ ही आ रहा है ना। अब देखिए क्या केस है यहाँ, वैकेंसी, वैकेंसी में आप चेक करेंगे क्या गवर्नमेंट के रूल से ठीक बोल रहे हैं या फिर गलत बोल रहे हैं, ये चेक करना होगा। तो ध्यान देखा जाए तो भाई गवर्नमेंट का तो बन रहा है दो बीस, ठीक है ना, और हमारा, लेकिन अब यहाँ पे ये भी चेक करेंगे कि जो गवर्नमेंट का बन रहा है दो बीस, दो बीस कितने टाइम का है, एक बार आप करिए दो बीस डिवाइडेड बाय बारह इंटू में तीन, दो, छह सौ छियासठ। चलिए छोड़िए, हम अपने हिसाब से कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे जो आ जाएगा वो हायर का कॉन्सेप्ट ले लेते हैं, that is two lakh twenty thousand, ये आएगा हमारा दो दस, और ये कितने, ये हम्म ठीक है सर, चलिए आगे देखते हैं। अब निकालते हैं हम इसका total income. Sir total income निकालते हैं। टोटल इनकम में सबसे पहले इसकी इनकम कहाँ की है सर? सैलरी की। सबसे पहले है सैलरी, और सैलरी की बात करें कितने दे रखे हैं सवाल में? पैंतालीस हजार रुपए दे रखे हैं आपको। और सर पैंतालीस हजार में भी हमारा माइनस हो जाएगा। कहाँ है सैलरी? सैलरी सैलरी ये रहा पैंतालीस, तो सैलरी पैंतालीस हजार। अब यहाँ पे सर एक नोट देना पड़ेगा, क्या ये नेट सैलरी है या फिर ये ग्रॉस सैलरी है? अगर ये ग्रॉस सैलरी है तो माइनस करेंगे हम स्टैंडर्ड डिडक्शन, और यहाँ पे एम्प्लॉयर ने पेड किया है प्रोफेशनल टैक्स या एम्प्लॉय ने, कंपनी ने पेड किया है हर बिहाफ पे, तो एक बार तो ये जुड़ जाएगा इसका सैलरी में, यही होता है ना। अगर कंपनी पेड करता है तो पहले जोड़ लेते हैं, ऐड प्रोफेशनल टैक्स कितने, इसका बन गया पूरे। अब ये जीटी हो गया, लेस कर देंगे standard deduction. Sir standard deduction कितना है, पचास या कम जो भी हो, तो सर सैलरी से इनकम कितनी आ गई, जीरो। अब निकाल लेते हैं हाउस प्रॉपर्टी से इनकम। तो हाउस प्रॉपर्टी से इनकम कैसे आएगा, एच वन से और प्लस एच टू से। सर एच वन से इनकम है हमारी माइनस का दो लाख, माइनस दो लाख, और एच वन से इनकम कितनी है, प्लस का, प्लस का क्या है, एक सैंतालीस, ये है एक सैंतालीस, कितने हो गए तिरपन, फिफ्टी थ्री नेगेटिव। कहता है कि आप निकालिए, तो मैं बोलूंगा कि हमारा टैक्सेबल लाइबिलिटी तो नहीं लगेगा, टोटल इनकम आ जाएगा कितने, अब यहाँ पे डिडक्शन भी आ जाता, एक्टिवेट हो जाता अगर पॉजिटिव इनकम होता जो प्रिंसिपल रीपे कर रहा है तो वो भी यहाँ एक्टिवेट, लेकिन है ही नहीं तो क्या करें। टैक्स लाइबिलिटी पूछा है तो टैक्स लाइबिलिटी क्या निकलेगा यहाँ पे? टैक्स लाइबिलिटी क्या आएगा? नहीं आएगा क्योंकि लॉस है, इनकम तो है ही नहीं। तो जब टैक्स लाइबिलिटी निकालोगे जीरो, लेकिन एग्जामिनर को करके दिखाना है कि अप टू ढाई लाख नील है, इनकम है ही नहीं, इसको जीरो करके खत्म करके दिखाना होगा। बच्चे कह रहे हैं सर, दिया कह रही है सर पैंतालीस हजार इंटू ट्वेल्व होगा। अब ये मंथली सैलरी था क्या? हाँ मंथली है तो गड़बड़ करवा दिया ना। हाँ ये बारह से कहाँ हुआ? बारह से बताओ, बारह से इंटू करके कितने? पाँच चालीस। अभी आ जाएगा पाँच लाख, क्या लिखा, पाँच लाख बयालीस हजार। क्यों? अभी तो ऐड कर रहे हैं। अब इसके बाद स्टैंडर्ड डिडक्शन और माइनस कर देंगे प्रोफेशनल टैक्स दो हजार, कितने बचे? चार लाख नब्बे हजार, तिरपन हजार ये माइनस कर दो, चार सैंतीस, इसमें से लेस करेंगे डिडक्शन एटी सी। आप देखेंगे तो लोन का पूरा पेमेंट किया है, यानी पूरा प्रिंसिपल दे दिया इसने उसी साल ना, तो कितने का डिडक्शन मिल सकता है मैक्सिमम एटी सी में? डेढ़ लाख का। तो बताइए टैक्सेबल इनकम two eighty seven, now ये भी एग्जेम्प्ट हो जाएगा अप टू टू फिफ्टी, या ये तो टू एटी सेवन ही बन रहा है, two eighty seven that is nil, और बाकी का आगे फर्दर आप कर दोगे नील। ठीक है, हाँ जी, सैंतीस कहाँ बच रहा है? अच्छा दो सतासी है, मैं सैंतीस सोच रही। रिबेट मिलेगा ना, इसका होगा अप टू टू फिफ्टी nil. Next जो नेक्स्ट बचे कितने, थर्टी सेवन, कितने परसेंट? फाइव परसेंट कितना होगा हमारा?
उन्नीस पाँच सौ, अठारह पचास, अठारह पचास, तो ये बन गया सर अठारह पचास, लेस हो जाएगा रिबेट एटी सेवन, अठारह पचास टैक्सेबल जीरो हो जाएगा आपका। एक सवाल मैं यहाँ पे पूछना चाहूँगा, मेरा मन तो था लेकिन मैंने पूछा नहीं। सपोज करो ये न्यू रिज्यूम होता, सपोज करो एग्जामिनर बोलता है ये न्यू रिज्यूम से निकालिए, तो उस सिचुएशन में ट्वेंटी फोर बी ए तो मिलता लेकिन ट्वेंटी फोर बी, तो ये वाला इनकम जो हो जाता है एक सैंतालीस हो जाता। सेम इस साइड पे हम आते तो हमें ये स्टैंडर्ड डिडक्शन ना ही प्रोफेशनल टैक्स, तो ये भी इनकम बढ़ जाता और हाउस प्रॉपर्टी की भी इनकम बढ़ जाता, और प्लस हमें ये डिडक्शन यानी इनकम मेरी पाँच लाख रुपए से एक्सीड हो जाती, तब हमारा टैक्स लाइबिलिटी बन जाएगा हमारा, ठीक है ना। तो न्यू रिज्यूम के केस में।